नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। 2024 लोकसभा चुनाव से पहले utttar pradesh में congress Party कर सकती है बड़ा बदलाव। जी हां, आपको बता दें कि खबरों के अनुसार ये कहा जा रहा है कि Priyanka Gandhi छोड़ेंगी UP, वहीं प्रदेश congress को मिल सकता है नया प्रभारी। वहीं दो नामों को लेकर चर्चाओं ने पकड़ा है जोर। तो आइए जानते हैं कौन है वो दो नाम। आपको बता दें कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव में मिली जीत से उत्साहित congress utttar pradesh में बड़े बदलाव की तैयारी में है। लोकसभा चुनाव 2024 से ठीक पहले कई राज्यों में विधानसभा चुनाव भी होने हैं। अन्य राज्यों में अपनी व्यस्तता के चलते Party की राष्ट्रीय महासचिव Priyanka Gandhi वाड्रा utttar pradesh की प्रभारी होने का दायित्व जल्द छोड़ेंगी। इसी माह utttar pradesh का नया प्रभारी नियुक्त हो सकता है। नए प्रदेश प्रभारी के तौर पर उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत व वरिष्ठ congress नेता तारिक अनवर के नाम चर्चा में है। सूत्रों का कहना है कि केंद्रीय संगठन कुछ अन्य नामों पर भी चर्चा कर रही है। वहीं Party हरीश रावत के माध्यम से congress लोकसभा चुनाव में utttar pradesh में पहाड़ी समाज के वोट बैंक में सेंध लगाने का प्रयास कर सकती है। हालांकि वहीं दूसरी तरफ Party अनुभवी नेता तारिक अनवर के माध्यम से मुस्लिम मतों को हथियाने का दांव भी खेल सकती है। बता दें कि लोकसभा चुनाव से पहले utttar pradesh में नए प्रभारी की तैनाती महत्वपूर्ण होगी। वहीं प्रदेश अध्यक्ष बृजलाल खाबरी का भी लोकसभा चुनाव तक बने रहना तय माना जा रहा है। congress ने प्रदेश में पिछला विधानसभा चुनाव Priyanka Gandhi वाड्रा की अगुवाई में लड़ा था। हालांकि अपना जनाधार बचाए रखने के लिए congress कुछ खास नहीं कर सकी थी। अब आने वाले दिनों में Priyanka Gandhi की दूसरे राज्यों में व्यस्तता को देखते हुए Party का utttar pradesh में नए प्रभारी की तैनाती को लेकर मंथन अंतिम चरण में है। Party के एक वरिष्ठ पदाधिकारी का कहना है कि पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi के विदेश से आने के बाद कई निर्णयों पर अंतिम मुहर लगेगी। दरअसल निकाय चुनाव के दौरान congress में अंतर्कलह सामने आई थी। बीते दिनों प्रदेश अध्यक्ष बृजलाल खाबरी ने कई जिलों में कार्यवाहक जिला अध्यक्ष की नियुक्ति किए थे। इनमें झांसी व जौनपुर के जिला अध्यक्षों की नियुक्ति निरस्त कर दी गई थी। इसे लेकर अखिल भारतीय congress कमेटी के महासचिव के सी वेणुगोपाल की ओर से जारी पत्र सामने आया था। बड़ों के बीच खींचतान फिर सामने आई थी, जिसके बाद प्रदेश अध्यक्ष खाबरी को दिल्ली बुला लिया गया था। बता दें कि वो 3 दिन दिल्ली में रहे और राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, के सी वेणुगोपाल व अन्य वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात की। संकेत यही है कि खाबरी प्रदेश अध्यक्ष के पद पर बने रहेंगे। जल्द ही नए प्रदेश कार्यकारिणी का गठन भी होना है। तो आपने सुना कि आखिर क्यों Priyanka Gandhi वाड्रा UP छोड़ रही हैं और अब देखना ये दिलचस्प होगा कि आखिर कौन होगा प्रदेश congress का नया प्रभारी नियुक्त, Party किस पर जताएगी भरोसा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे ek news 24 को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लें और यदि आप हमें Facebook पर देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को भी फॉलो करें और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।